नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। हमारे चेक बाउंसिंग के मैटर्स जो होते हैं, आप लोगों को पता होगा under section number 138 of negotiable instrument act 1881 के अंदर आप जो है अपना केसेस को फाइल करते हैं। याद रखिएगा इनकी अपनी टाइम लिमिट भी होती है कि फॉर एग्जांपल जब कॉज ऑफ एक्शन अराइज होता है उसके 30 दिन के अंदर अंदर आपको कोर्ट के अंदर केस फाइल करना होता है। इसका थोड़ा सा मैं सिंपल भाषा में बताऊं कि अगर मेरे को आ, किसी व्यक्ति ने, एक्स नाम के व्यक्ति ने अगर मुझे किसी एक्स नाम के व्यक्ति ने चेक दिया है, अब वो चेक मैं अगर अपने बैंक में डालूंगा, मेरा बैंक में चेक डालने के बाद वो चेक हो जाता है डिसऑनर, यानी कि बाउंस हो जाता है। अब इस केस के अंदर मेरे को परेशानी चालू हो गई है कि यार मेरे को एक्स नाम के व्यक्ति ने जो चेक दिया था वो मेरा बाउंस हो चुका है, अब मैं क्या करूंगा? अब मैं एक्स नाम के व्यक्ति को नोटिस दूंगा 15 दिन के अंदर अंदर, यानी कि मेरे पे 15 दिन का टाइम पीरियड है, 15 दिन के अंदर अंदर मेरे को आ, मतलब मेरे को आज नोटिस देना तो जो एक्यूज पर्सन है, जो एक्स नाम का व्यक्ति है, वो 15 दिन के अंदर अंदर मुझे रिप्लाई करेगा कि भैया मैं तेरे पैसे इस तारीख को दे दूंगा, या मैं तेरे को अभी पेमेंट कर रहा हूं, या मैं तेरे को नया चेक रीइश्यू कर रहा हूं, वगैरह वगैरह। अब अगर 15 दिन के अंदर अंदर एक्स नाम का व्यक्ति मुझे कोई भी रिप्लाई नहीं देता है तो उसके बाद 16वें दिन से मेरे पास एक महीने का टाइम पीरियड होता है, मैं जाऊंगा कोर्ट में एक्स नाम के व्यक्ति के खिलाफ under section number 138 of negotiable instrument act का केस फाइल करने के लिए, जिसको बोलते हैं ओवरऑल हम इवैल्यूएट करें टाइम को 45 डेज, 15 दिन का नोटिस का रिप्लाई आने का टाइम पीरियड और उसके बाद 16वें दिन से एक महीने का टाइम पीरियड चालू हो जाता है 30 डेज का, जहां पे कोर्ट के अंदर केस फाइल करा जाता है। अब यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के द्वारा यहां पे क्लैरिफाई करा गया है कि मान लेते हैं कि यहां पर एक एक्यूज व्यक्ति है, तो एक एक्स नाम का व्यक्ति है और एक वाई नाम का व्यक्ति है। एक्स नाम का व्यक्ति कौन है? एक्यूज व्यक्ति है, जिसने चेक दिया तो था, लेकिन जब वाई नाम के व्यक्ति ने अपने बैंक में चेक को डाला वो cheque bounce हो गया। अब यहां पे एक्स नाम का व्यक्ति क्या कर रहा है? पैसे नहीं दे रहा। एक्स नाम का व्यक्ति क्या कर रहा है? चेक दोबारा वाई को नहीं दे रहा, इन शॉर्ट पैसे नहीं दे रहा। अब वाई नाम का व्यक्ति क्या करेगा? 30 दिन के अंदर अंदर एक्स नाम के व्यक्ति के खिलाफ क्या करेगा? Negotiable instrument act under section number 138 की कंप्लेंट फाइल करेगा। वाई नाम का व्यक्ति गया कोर्ट में, भागा भागा और कोर्ट में उसने आ, फाइल कर दिया केस एक्स नाम के व्यक्ति के खिलाफ। कोर्ट ने सारे के सारे एविडेंसेस को जांच पड़ताल करने के बाद ये माना कि हाँ एक्स नाम का व्यक्ति क्या है, गिल्टी है, एंड एक्स नाम के व्यक्ति को जो है कानूनी रूप से सजा मिलनी चाहिए। तो यहां पे कोर्ट ने बोला कि एक्स नाम के व्यक्ति तुम्हारे को जो है 4,80,000 रुपए वाई को पे करने पड़ेंगे, चेक का अमाउंट भी और जो खर्चा पानी है कंपनसेशन वगैरह मिला मिलू के 4,80,000 रुपए एक्स नाम के व्यक्ति तुम वाई नाम के व्यक्ति को पे करोगे। साथ में हम तुम्हारे को तीन महीने की सिंपल इंप्रिजनमेंट यानी कि तीन महीने की जेल की सजा भी सुनाते हैं, क्योंकि आगे से तुम ये गलती ना करो तो याद रखेगा तीन महीने की जेल और 4,80,000 रुपए जो तुम्हारे बनते हैं वो तुम्हारे को किसको देने पड़ेंगे, किसको देने पड़ेंगे? वाई नाम के व्यक्ति को, जो कि हमारे केस के अंदर विक्टिम है। ऐसा हमारा पूरा का पूरा कामकाज चला। अब यहां पे जो एक्स नाम का व्यक्ति है उसको परेशानी होगी यार एक तो मेरे को पैसे भी देने पड़ रहे हैं और मेरे को जेल भी जाना पड़ रहा है। तो इस केस के अंदर एक section number 147 of negotiable instrument act eighteen का पिक्चर में आता है। सेक्शन नंबर 147 हमारा एनआई एक्ट का सिंपल सी बात कहता है कि भाई सीआरपीसी में कुछ भी लिखा हो, एनआई एक्ट में अगर कोई भी अपराध मेंशन करा हुआ है और वो अपराध पनिशेबल है तो उस पर्टिकुलर अपराध को हम कंपाउंडेबल बना सकते हैं। वो कंपाउंडेबल बना नहीं सकते, वो ऑलरेडी कंपाउंडेबल होते हैं। कंपाउंडेबल अपराध आपको पता होगा ना, सेक्शन नंबर 320 ऑफ द सीआरपीसी में पूरी पूरी लिस्ट दे रखी है कि भैया ये अपराध कंपाउंडेबल है, ये अपराध कंपाउंडेबल है, ये अपराध, अपराध जो है नॉन कंपाउंडेबल है, वगैरह वगैरह। तो सेक्शन नंबर 147 ऑफ एनआई एक्ट केवल इतनी सी बात कहता है कि भैया कुछ भी लिखा हो सीआरपीसी में, हमें मतलब नहीं है। एनआई एक्ट में कोई भी अपराध पनिशेबल है वो हमारा कंपाउंडेबल की कैटेगरी में माना जाएगा। बस इतनी सी बात यहां पे लिख के खत्म करी हुई है। अब इस केस के अंदर जो हमारा एक्यूज व्यक्ति था, भाई वो तो दुखी था ना कि यार मेरे को तो जेल भी जाना पड़ रहा है और मुझे पैसे भी देने पड़ रहे हैं। तो एक्यूज, जो एक्यूज पर्सन था वो पहले गया अपना एडिशनल सेशन कोर्ट के अंदर अपील लेके अपनी गुहार लगाने के लिए कि जैसा प्लीज देख लो यार, कुछ कुछ हो जाए तो मेरे को तो सजा भी देनी पड़, सजा भी मिल गई और मुझे पैसे भी देने पड़ रहे हैं, तो आप मेरे को बोल दो कि पैसे दे दूंगा मैं, सजा हटा दो। एडिशनल सेशन जज ने डिसमिस कर दी अपील को। अब ऐसे केस में डिसमिस हो जाने के बाद फिर वो दोबारा अपील में गया हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के अंदर, जैसा आप देख लो कुछ अगर हो जाए तो कि मैं, मेरे को सजा भी हो गई है और मेरे को पैसे भी देने पड़ रहे हैं, यानी कि तीन साल की मेरे को, तीन महीने की मुझे जेल भी हो गई है और मेरे को पैसे भी देने पड़ रहे हैं, तो कुछ सॉल्यूशन हो। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने भी अपील को डिसमिस कर दिया। अब ऐसे केस के अंदर जो एक्यूज व्यक्ति था उसको वकील अच्छा मिल गया होगा, उसने वकील ने उसने दिमाग लगाया under section number 482 of the CrPC and read with section number 147 of the negotiable instrument act 1881 का मदद लेके जो पर्टिकुलर एक्यूज व्यक्ति था वो अपने वकील को लेके वहां पे हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के अंदर इनहेरेंट पावर का इस्तेमाल करने के लिए हिमाचल हाईकोर्ट के पास अपनी एक पिटीशन फाइल करी है कि जज साहब यहां पे जो है पर्टिकुलर जो हमारे क्लाइंट को यानी कि जो एक्यूज व्यक्ति को जो सजा सुनाई गई है ट्रायल कोर्ट के द्वारा, तो वो जो सजा है वो एक तरीके से हम कंपाउंडेबल करना चाहते हैं। तो यहां पे जो विक्टिम है और जो एक्यूज व्यक्ति है वो दोनों आपस में अपना मेली भगत करके, मतलब कि वो दोनों आपस में समझौता करना चाहते हैं, कोई भी अपराध को जो पर्टिकुलर ऑफेंसेस को कंपाउंडेबल बनाना चाहते हैं। यहां पे विक्टिम चाहता है कि हाँ भाई मेरे को तू पैसे दे दे, मैं तेरे को कंपाउंडेबल मान के तेरा केस पूरा रफा दफा करवा दूंगा, बात ही खत्म। क्योंकि एक्यूज व्यक्ति को तो पैसे वैसे भी देने हैं और जेल भी जाना है, तो पैसे देने या फिर कंपाउंडेबल अगर बन जाएगा तो केवल एक्यूज को जो है यहाँ पे पैसे देने पड़ेंगे, जेल से तो बच जाएगा ना। तो यहाँ पे एक सीधा सॉल्यूशन है और बहुत बढ़िया पॉइंट भी है ये। तो सेक्शन नंबर 147 अगर आप पढ़ोगे तो बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के सामने section number 482 of the CrPC read with section number 147 of the NI act को पिटीशन को सुनते हुए एक ये चीज सामने आई है। यहाँ पे एक एक क्वेश्चन सामने आया कि क्या जब आ, मैं क्वेश्चन आपको पढ़ के बता देता हूं। यहां पे लिखा whether the court after uploading the judgment of conviction and order of sentence recorded by the court below can proceed to review its own judgment, whether by the uh, whereby the criminal revision petition having been filed by the petitioner accused came to be dismissed or not. यहाँ पे क्वेश्चन छोटा सा यही है कि भाई एक बार जब यहाँ पे इनहेरेंट पावर यहाँ पे uh, की पिटीशन फाइल कर दी गई है तो क्या यहाँ पे कोर्ट अपना खुद रिव्यू कर सकता है अपने जजमेंट को? तो क्या यहाँ पे जो कन्विक्शन uh, अक्यूज को हो गई है अंडर सेक्शन नंबर 138 के अंदर, तो उसके बाद भी तो क्या हम अपराध को कंपाउंडेबल एनआई एक्ट के uh, अपराध को कंपाउंडेबल बना सकते हैं अंडर सेक्शन नंबर 147 का इस्तेमाल करके? सीधे तौर पे हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने बोला हाँ, ऐसा करा जा सकता है, याद रखिएगा ऐसा बिल्कुल किया जा सकता है। यहां पे जो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने उन्होंने कुछ केस लॉज भी बताए थे जो इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए भी। यहां पे पहला केस है गुलाब सिंह वर्सेस विद्यासागर शर्मा, ये पहला केस है जिसमें बोला गया था कि आ, इसमें अगर कोई भी कोर्ट एक्सरसाइज कर रहा है अपना सेक्शन नंबर 147 ऑफ एनआई एक्ट को, तो आ, वो एक्सरसाइज कर सकता है और कोई भी सजा अगर हो भी गई है अक्यूज को तब भी अपराध को कंपाउंडेबल के तौर पे कन्वर्ट किया जा सकता है अंडर सेक्शन नंबर 147। एक और केस है हमारे सुप्रीम कोर्ट का, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का। इस केस के अंदर जो केस का नाम था के सुब्रमण्यम वर्सेस आर राजाथी, ये केस का नाम है, सुप्रीम कोर्ट का केस है। सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बात बोली थी कि जो सेक्शन नंबर 147 है एनआई एक्ट का और जो सेक्शन नंबर 320 है CRPC का, उसको हम कॉम्प्रोमाइज करके एक्सेप्ट कर सकते हैं, यानी कि जजमेंट अगर पास हो गया है एक बार भी तब भी हम जो है सेक्शन नंबर 320 CRPC को जो उसका दायरा है उसके अंदर हम सेक्शन नंबर 147 का इस्तेमाल करके जो भी कन्विक्शन हुई है उसके बाद भी हम पर्टिकुलर अपराध को कंपाउंडेबल बना सकते हैं, याद रखिएगा। तो इसी केस में हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने भी जो आ, नीचे की अदालत ने ऑर्डर पास करे थे कन्विक्शन के ऑर्डर की तीन महीने की सजा और पैसे तो देने ही थे चार लाख अस्सी हजार रुपए, तो उसको क्वैश कर दिया। यहाँ पे हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने बोला अपनी पिटीशन को 482 का इस्तेमाल करते हुए, रीड विद 147 का इस्तेमाल करते हुए कि ठीक है भाई अक्यूज तुम्हारे को चार लाख अस्सी हजार रुपए पे करने पड़ेंगे। अक्यूज ने ऑलरेडी पे वैसे भी कर चुका था, ठीक है, वैसे तो पे करने पड़ेंगे कहने की बात नहीं है क्योंकि अक्यूज ने ऑलरेडी पे कर दिए थे। अक्यूज बस चाह रहा था कि भाई मेरे को तीन महीने की जो सजा हुई है ना वो खत्म हो जाए, तो यहाँ पे कंपाउंडेबल बनाने के बाद उसके ऊपर कोई सजा नहीं लगी। केस का नाम है Alam Chand versus Chaman Lal and another, और केस का नंबर है क्रिमिनल पिटीशन जो है दिल्ली थी 1232 ऑफ 2022, ठीक है। आ, सारी क्लैरिफिकेशन मैंने आपको दे दिया, आपको ये पूरा का पूरा जजमेंट समझ में आया होगा। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट भी मैंने आपको बताया है, एक हाई कोर्ट का जजमेंट भी बताया। इनफैक्ट अब हिमाचल प्रदेश 2022 में जो ऑलरेडी ऑर्डर कर चुके हैं वो भी मैंने आपको जजमेंट देके क्लियर कर दिया है। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। कोई भी आपका थॉट हो, कोई भी आपका डाउट हो, कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।